फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि अगर आपके पास सैमसंग का कीपैड का ये मोबाइल है और इस कीपैड के मोबाइल में अगर कोई कॉन्टैक्ट नंबर ब्लॉक लिस्ट में है तो उसे कैसे हटाएँगे या कैसे उसमें ऐड करेंगे, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो अपना मोबाइल को अनलॉक कर लेना है और अनलॉक करने के बाद आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और सेटिंग में यहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है एप्लीकेशन में और एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको जाना है कॉल में और कॉल में जैसे जाएँगे तो आपको जाना है ऊपर ऑल कॉल्स में। ऑल कॉल्स में जब जाएँगे तो यहाँ पे आ, तीन चीज़ें दिखाई देती हैं, ऑल कॉल्स, वॉइस कॉल और फेक कॉल। तो आपको चले जाना है ऑल कॉल्स में और ऑल कॉल्स में जाएँगे तो ऊपर आप शो माई नंबर देख रहे हैं, उसके नीचे आप देख रहे हैं ऑटो रिजेक्ट। तो आपको क्या करना है कि जो भी नंबर को आपको हटाना है तो ऑटो रिजेक्ट पे जैसे जाएँगे तो यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये ब्लैक लिस्ट में है, ब्लॉक लिस्ट में है। तो आपको क्या करना है, इस पे आपको क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद ऑप्शन पे जा कर के आपको क्या करना है, यहाँ से सेव कर देना है। सेव कर जैसे करेंगे तो आपका जो है ये ब्लॉक लिस्ट से हट जाएगा। और अगर आप जानना चाहते हैं कि यहाँ पे आपका नंबर आ चुका है, ब्लॉक लिस्ट से हट चुका है, अगर आप चाहते हैं फिर से इसको ब्लॉक लिस्ट में डालने के लिए तो आपको क्या करना है कि आपको फिर से अपने डायलर पैड पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे तो जिस नंबर को आपको डालना है उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करते ही आपको इस तरह से नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे ऐड आठवें नंबर पे आपको दिखाई देता है ऐड टू रिजेक्ट नंबर। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसा कि दिख रहा है ऑलरेडी एग्जिटेड, तो ये अभी हमारा हटा नहीं है। तो फिर हमें क्या करना है कि सेटिंग्स पे जाना है और एप्लीकेशन पे जाना है और कॉल्स पे जाना है और ऑल्स कॉल्स पे जाना है और ऑटो रिजेक्ट पे जाना है और यहाँ से हमें इसे सेलेक्ट करके यहाँ से हम डिलीट पे चले जाएँगे और डिलीट कर देंगे, यस कर देंगे। इसके बाद हमारा यहाँ से हट चुका है। इसके बाद अब हम इसे फिर से डालना चाहते हैं तो फिर कैसे ब्लॉक लिस्ट में डालेंगे, तो इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आठवें नंबर पे ऐड टू रिजेक्ट लिस्ट में जाएँगे और ऐड पे क्लिक करेंगे और ऐड करते ही यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो यही प्रोसेस है। तो हमने रिपीट इसलिए किया कि आप भूलें नहीं और आप आसानी से ऐड कर सकें। तो यही प्रोसेस है। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।